आज मैं लाई हूँ बहुत ही डिलीशियोस और खुश्बूदार सिंधी ब्रयाने की रेस्पी तो आज ब्रयानी लवर्स बहुत ही खुश होने वाले हैं मेरी फैमली में तो सभी मेरी ब्रयानी के देवाने हैं तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिसमिल्लार रहमान रहीम ब्रियानी का कॉर्मा बनाने के लिए मैंने 8 हदद जो है वो मीडियम साइस के प्यास लिए है और उनको इस तरह से बारीक बारीक मैंने कट कर लिया है पांच हदद मैंने टमाटर लिए है जो के मैंने फ्रीज किये वे थे और इनकी मैंने स्कीन उतार लिए है वन टेबल स्पून जिंजर गार्लिक पेस्ट जाएगा और वन कप ये योगर्ट है थोड़ी सी इंबली और थोड़ा सा हम सुखा आलू भारा लेंगे सिंधी ब्रियानी मिसाले का एक पैकिट और थोड़ी सी हल्दी और साथ में साबत जो मिक्स गरम साला होता है वो जाएगा वन केजी चिकन और वन केजी ही राइस मैंने दो के बिगो दिये हैं पहले हम कोर्मा त्यार करेंगे ब्रियानी के लिए मैंने वन कप ऑईल यूज किया है यहाँ पे ऑईल गरम हो गया है अब मैं इसके अंदर प्यास शामिल कर दूँगी प्यास गोल्डन हो जाएंगे तो फिर हम इसके अंदर जिंजर गालिक पेस्ट जो है वो शामिल कर देंगे अब फिर इसे थोड़ा सा हम भून लेंगे तीन से चार मिनट मैंन को अच्छी तरह से फ्राय कर लूँगी आप देख सकते हैं कितना प्यारा कलर आ गया है अब मैं इसके अंदर टमाटर एट कर दूँगी और अब हम अपने तमाम स्पाइसिस जो हैं वो इसके अंदर डाल देंगे और साथ में सिंधी ब्रियानी मसाले का जो एक पैकेट है वो भी इसमें शामिल कर देंगे मैं साथ में आपको कुछ इसके सिक्रेट्स भी बताऊंगी कि जिसकी वज़ा से आपकी ब्रियानी जो है वो बहुत ही टेस्टी और हुश्पुदार बनेगी कभी कभी हम कहते हैं ना कि फलाँ की ब्रियानी खाई तो वो इतनी टेस्टी क्यों थी ऐसा जैका हमारे घर में क्यों नहीं आता तो कुछ की पॉइंट्स होते हैं अगर आप उसको फालो करें तो आपकी ब्रियानी भी बहुत तेस्टी बन सकती है तो चलिए तुमाम स्पाइसिस हमने अची तरह भूल लिए हैं अब हम इसके अंदर चिकन एड़ करेंगे चिकन का कलर जो है वो चेंज होने तक हम इसको इसके अंदर फ्राय करेंगे अब मैं इसके अंदर आलू भी जो है वो शामिल कर दूँगी और साथ में जाएगा एक ग्लास पानी ताकि हमारा चिकन और आलू जो है वो सेम टाइम पे ही जो है वो पक जाए तो चलिए चेक करते हैं, पानी जो है वो काफी ड्राई हो गया है, अब मैं इसके अंदर इंबली और आलू भारा भी शामिल करतूंगी और साथ में मैं इसमें डालूंगी वन कप दही का, दही से भी बहुत अच्छा टेस्ट बनता है कॉर्मे का तो आब इस स्टेच पे मैं इसके अंदर थोड़ा सा ओरिंच जो फूट कलर होता है वो शामिल करूंगी ये बड़ा हम पॉइंट है कि जो असल सिंदिर ब्र्यानी की रेस्पी है उसमें फूट कलर जो है वो हम कॉर्मे के अंदर ही आड़ कर देते हैं इससे हमारे आलू और चिकन के उपर भी कलर आ जाता है बहुत अच्छा सा और साथ में ही एक और सीक्रेट बताऊंगी इसका टेस्ट जो है वो डबल करने के लिए आपने इसके अंदर दो तीन ड्रॉप जो है केवरा एसंस के भी शामिल करने है इसके बगार और आलू के ब इसके अंदर शामिल करने है जब पानी हमारा अच्छी तरह से वाइल होना शुरू हो जाए यह मैंने करी पता और दार्चीनी की स्टिक और एक दो लोंग इसमें शामिल किये हैं अब मैं इसके अंदर जो है नमक डाल दूंगी दो तीन चमच राइस हमने फुल डर्नी करने मैं आपको दिखाऊंगी किस स्टेज पर हमने इन चावलों को उतारना है और चूला बंद करना है जब इस तरह से हमारे बबल्स बनने शुरू हो और यह हलका सा जैसे जाग जाग सी और बबल्स से बन रहे हैं तो इस स्टेज पर हम चूला बंद कर देंगे और चावल उता को ठाले कॉर्मे दो कोर्मे का डाले जैसा कि लिए भी कस बासे पीलोए रोती dicatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatatat harmony with the rotund Feature and Census스트 ckapsh uh Icuquis यांट subisky से नेंट decisy लेकिन साराchosh साराक कोर्मा जो है वो के अंदर डाल देंगे इन तमाम चीजों से हमारी बियानी में बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा और खुश्बू भी बहुत अच्छी आएगी मैंने जो कोर्मे के अंदर ही फूट कलर यूज किया था उसका फाइदा यह होगा कि जब हम चावल इसके अंदर डालेंगे और अब बम देने के बाद जब हम उनको मिक्स करेंगे तो नीचे से चावलों में यह डार कलर से आजएगा और मैं की वजह से और फ्रूट कलर डालोंगी उससे उपर वाली तैमे तोरा लाइट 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 कलर आएगा इस तरा डबल शेड़िट जो है अमारे राइस में और बहुत अच्छे लगेंगे अब मैंने सारे चावल अकठे ही इसमें डाल दिये हैं और उपर से मैं टमार्टर लेमन और जो है तीन चाव टेबल स्पून आइल डालूंगी आइल का ये फैदा होगा कि ये चावल हमारे जो हैं वो मुरेंगे नहीं अब मैं एक साइड पर अब तोड़ा सा यालो फूट कलर डालूंगी और फिर हम 15 मिनट के लिए इसको नीचे तबा रखके मीडियम फ्लेम पे जो है दम दे देंगे 15 मिनट्स गुजर चुके हैं तो चलिए चेक करते हैं मार्शाला सुभानला इसने ही खिले खिले चावल लाड़ी हुए हैं और पूरे घर में फैली हुई है तो चलिए मैं आपको चेक करवाती हूं कि कैसा कलर आया है इनमें बहुत ही जबरदस्त यह मैं आपको अभी सर्विंग डिश में इसको जो है डाल के चेक करवाऊंगी आप भी इस ब्रयानी को जरूर बनाएगा और मुझे कमेंट्स बाक्स मे जरूर बताईएगा कि आपकी ब्रयानी कैसी बनी है तो चलिए सर्विंग डिश मेंट को डालते हैं कितने जबरदस्त कलर आए हैं कहीं से डार्क तो कहीं से लाइट तो इस तरह से हमारी ब्रयानी बड़ी कलरफुल सी त्यार होती है मेरे बच्चे तो बड़े शोख से सिं सिंदी ब्रयानी हो तो हम तो बस सिंदी ब्रयानी ही आपके हाथ की खाएंगे तो ब्रयानी लवर्स तो हर घर में ही होते हैं तो आप इसे बनाएए और इसको बनाने में अगर आपको कोई कॉन्फूयन है या कोई आपके माइन में कोई क्वेस्टन है तो आप मुझे मेहनत की और कुछ टीप्स होते हैं जिनको फालो करने की जरूत होती है मेरी आप से रिक्वेस्ट होती है कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और इसके साथ जो बेल आइकन है उसको भी दवाएं और वीडियो अच्छी लगए तो लाइक करें और शेयर करें तो चलिए आपको भी इंतजार होगा एक अच्छी सी बात का तो उसी अच्छी सी बात के साथ हम वीडियो का एंड करते हैं गलती हो तो माल लें और गलत फहमी हो तो दूर कर लें यही अच्छी जिन्दगी गुजारने का सलिका है फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ अल्ला हाफिज